आज मैं आपको अपने channel tasty food with Pooja में बिहार की एक स्पेशल रेसिपी litti chokha बनाकर बताने वाली हूँ, जिसे आप चोखा, रायता और टमाटर की लाल चटनी के साथ खाएं तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगती है। तो आइए हम बनाते हैं ठंडियों की स्पेशल रेसिपी litti chokha. इसके लिए हमने तीन बॉयल्ड आलू लिए हैं, दो बैगन, थोड़ी सी धनिया, चार टमाटर, चार पांच हरी मिर्ची, अदरक का टुकड़ा, लहसुन और एक नींबू लिया है। लिट्टी के लिए हमने दो कटोरी आटा लिया है, उसमें थ्री टीस्पून घी ऐड करते हैं, हाफ टी स्पून अजवाइन को हाथों से क्रश करके ऐड करते हैं, हाफ टी स्पून कलौंजी ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून जो रोस्टेड जीरा है उस जीरे को ऐड करते हैं, थोड़ी सी धनिया पत्ती डालते हैं, one teaspoon baking soda add करेंगे और फिर इसे हम मट्ठा या दही से गूंदते हुए एक अच्छा सा डो तैयार करते हैं। इसे हम मट्ठे से इसलिए गूंदते हैं क्योंकि इसमें जो हमने बेकिंग सोडा डाला है, दही से गूंदने से वो एक्टिव हो जाता है और आटा बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट होता है। देखिए अब हमारा आटा का जो डो है वो लग चुका है। उसमें हम ज़रा सा घी लगाकर उसे और थोड़ा सा संभालते हैं और पाँच मिनट के लिए उसे ढक कर रख देते हैं। हम एक कटोरी जो भुंजे हुए चने हैं वो लेते हैं और उनका छिलका निकाल कर हम मिक्सर में अच्छे से पीस लेते हैं। आप चाहें तो सत्तू भी ले सकते हैं। फिर हम उस सत्तू में टू टीस्पून हरी मिर्च ऐड करते हैं, वन टीस्पून अदरक ऐड करते हैं, हाफ टी स्पून अजवाइन को हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे, थोड़ी सी धनिया की पत्ती ऐड करते हैं, वन टीस्पून अदरक ऐड करते हैं, एक प्याज को ऐड करेंगे जिसे हमने चॉप्ड करके रखा हुआ था उसे ऐड करते हैं।
वन टीस्पून सरसों का ऑयल ऐड करते हैं। ऑयल हमें कच्चा ही डालना है। फिर इसमें किसी भी अचार का मसाला, मैं इसमें आम का अचार का मसाला यूज़ कर रही हूँ। टू टीस्पून आम के अचार का मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी कलौंजी है, हाफ टी स्पून कलौंजी ऐड करते हैं। एक नींबू का रस ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करते हैं और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते हैं। इसे हम अच्छे से मैश कर लेते हैं और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से गूंद लेते हैं और एक अच्छा सा डो तैयार कर लेते हैं। इसे ज़्यादा गीला नहीं करना है, सिर्फ इसको थोड़ा सॉफ्ट सा ही करना है। जो हमारी स्टफिंग है अब देखिए वो तैयार हो गई है। जो बैगन है उन्हें हम बीच से कट करके उनमें लहसुन डाल देते हैं। मैंने यहाँ कटे हुए या चॉप्ड लहसुन का यूज़ किया है। आप चाहें तो साजे या लहसुन भी रख सकते हैं। फिर इन पर ऑयल लगाकर भूनने के लिए रख देते हैं। ऑयल लगाने से जो इनकी स्किन है वो जल्दी निकल जाती है, इसलिए हम इन पर ऑयल लगाते हैं। इसके बाद हम बैंगनों को पलट पलट कर अच्छे से रोस्ट करते हैं। बैंगनों को हम जब तक रोस्ट करना है जब तक इनके ऊपर का जो छिलका है, जो इनकी स्किन है वो काली ना हो जाए। तो उनकी तो ये भून गए हैं। अब इसी तरह हम टमाटर को भी ऑयल लगाकर रोस्ट कर लेते हैं। इन्हें भी हमें अलट पलट कर भूनते रहना है।
टमाटर हैं जो हमारे भुंज गए हैं। अब इसी तरह हम जो हमारे उबले हुए आलू थे उन्हें भी हम पाँच मिनट के लिए गैस पर रोस्ट करते हैं, जिससे उनमें भी भुंजा हुआ फ्लेवर आने लगे। इसलिए हम उबले हुए आलूओं को भी पाँच मिनट तक गैस पर अच्छे से अलट पलट कर रोस्ट करते हैं। जो हमारा आलू है अब वो देखिए रोस्ट हो चुका है। हमने जो बैंगन है उनको हमने छील लिया है। उसमें हम टमाटर को दो टमाटर लेते हैं और उसको उनको ऐड करते हैं। और जो हमारे रोस्टेड आलू हैं उन्हें भी हम उसी में मैश करते हैं। फिर इसमें जो हमारी बची हुई अदरक थी उसे ऐड करेंगे। जो मिर्ची बची हुई थी उसे भी ऐड कर देते हैं। लहसुन को ऐड करते हैं। जो प्याज बचा हुआ था उस प्याज को ऐड करेंगे और इन सबको हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। आप चाहें तो किसी मैशर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने हाथ का यूज़ किया है। फिर आप इसमें धनिया पत्ती ऐड करते हैं, थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे, half teaspoon half teaspoon इसमें अजवाइन ऐड करते हैं, थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करेंगे और थोड़ा हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर ऐड करते हैं। जरा सी लाल मिर्ची ऐड करेंगे। आप मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और नमक भी आप, मैंने इसमें काले नमक का यूज़ किया है, आप चाहें तो सफ़ेद नमक भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मैश करते हैं। अब जो हमारा आटा है उसकी हम छोटी-छोटी लोई बना लेते हैं और उसे हाथों से घुमाते हुए पतला करते हैं।
फिर इसमें जो हमने तैयार की हुई स्टफिंग थी, उस स्टफिंग को भरते हैं और इसे चारों साइड से अच्छे से दबाते हुए एक गोल बॉल का शेप दे देते हैं। और इसी तरह हम सारी लिट्टी बनाकर तैयार कर लेते हैं। अब हम लिट्टी अप्पे के सांचे में बनाएंगे। तो अप्पे के सांचे को हम गर्म होने के लिए रखते हैं और उसमें थोड़ा सा घी डालकर उसमें थोड़ी थोड़ी राई डाल देते हैं और जो हमारी बनी हुई लिट्टियां हैं उन सबको उसमें रख देते हैं। मैं आज को आज आपको लिट्टी अप्पे के सांचे में और कुकर में बनाकर दिखाऊंगी। फिर जो लिट्टियाँ लिट्टी वाली गैस है उसे हम बिल्कुल मद्दा कर देते हैं और उन्हें हम मद्दी फ्लेम पर ही पकने देते हैं। हर दो तीन मिनट में हम लिट्टियों को अलट पलट कर सेकते हैं और उन पर थोड़ा बहुत घी भी डाल देते हैं। लिट्टियों को हमें अलट पलट कर अच्छे से सेकना है जब तक कि हमारी लिट्टी है जो हल्की सी फट ना जाए। अब देखिए हमारी लिट्टी पक गई हैं। इन्हें हम निकाल कर घी में डिप करके प्लेट में रखते जाते हैं। देखिए लिट्टी फट गई हैं। इन्हें हम घी में डिप करते हैं, करने से इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगने लगता है। देखिए हम कुकर में इसी तरह से हमने कुकर में भी हल्का सा घी डालकर लिट्टियों को रख दिया था। कुकर के ढक्कन की सीटी निकाल लेते हैं और उन्हें हम कुकर में बेक करते हैं। तो अब तैयार है हमारी litti aur chokha. यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।